प्रणाम। हमारे आश्रम में आपने देखा ही है कि स्वामी जी की बहुत ही सुंदर सी मूर्ति है। मैं और मेरा परिवार काफ़ी swami भक्त हैं। स्वामी जी पे मुझे काफ़ी विश्वास है। स्वामी जी के काफ़ी ऐसे मंत्र हैं जो प्रभावी हैं, जैसे उनका तारक मंत्र कुछ लोग बोलते हैं, निशंक हो निर्भय हो मनारे। ये जो उनका तारक मंत्र है वो भी काफ़ी प्रभावी माना गया है। स्वामी जी यानी जब मैं आश्रम में कुछ काम करती हूँ या कुछ भक्त जब दर्शन लेने आते हैं तो काफ़ी समय मैं ऐसे देखती हूँ कि जब कुछ भक्त स्वामी जी के दर्शन के लिए आते हैं तो वे हमेशा कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं उनके पास कि मेरा ये काम हो जाने दो, अगर हम कहीं अटक गए हैं तो हम किसे बताएंगे। तो स्वामी जी है हमारे पीछे जो हमारा दुख दर्द समझ सकते हैं। अगर हम कहीं पे अटक गए हैं या हमारे काम भी अटक गए हैं तो अगर हम स्वामी जी को कुछ बताते हैं तो एक विश्वास होता है कि स्वामी जी हमारा काम करेंगे, उनका आशीर्वाद हम पे बना रहेगा। तो ऐसे ही स्वामी जी का एक सुंदर सा अनुष्ठान है जो काफ़ी प्रभावी है। ये अनुष्ठान मुझे मेरे गुरुदेव ने बोला था। जब मैं पहली बार आश्रम में आई थी तो काफ़ी साधक यहाँ पे साधना कर रहे थे, तब मैंने कहा था कि मुझे भी साधना करनी है। तब मुझे मेरे गुरुदेव ने कहा था कि एक बहुत ही साधारण सा लेकिन बहुत ही प्रभावी ऐसा स्वामी जी का मंत्र है, तो जब तुम साधना की शुरुआत कर रहे हो तो ये मंत्र की साधना पहले शुरू करो। तो मैंने तब उनको पूछा था कि ये मंत्र क्यों पहले? तब उन्होंने मुझे कहा था कि कुछ उग्र साधना होती है, कुछ सौम्य साधना होती है, तो आप जब कभी साधना शुरू कर रहे हो, उससे पहले अगर आपने साधना की नहीं है अपनी ज़िंदगी में, तो जब तुम साधना की शुरुआत करते हो तो स्वामी जी का जो सौम्य मंत्र है यानी shri swami samarth और om swami samarth, ओंकार जब हम लगाते हैं किसी मंत्र को तो वो और भी प्रभावी हो जाता है। तो तब मुझे ये दो मंत्र मेरे गुरुदेव ने पहली बार दिए, shri swami samarth और om swami samarth. उस दिन से लेके आज तक मैं ये दोनों मंत्र का अनुष्ठान करती रहती हूँ। जब सुबह मैं स्नान करती हूँ, उसके बाद जब पूजा पाठ करने में बैठती हूँ, तब यही मंत्र का मैं काफ़ी बार उच्चारण करती हूँ, पठन करती हूँ और काफ़ी ऐसे सुंदर से अनुभव मुझे स्वामी जी ने दिए हैं।
काफ़ी ऐसे काम थे, काफ़ी ऐसे टेंशन्स थे मुझे भी, जो लग भी नहीं रहा था कि ये कभी संभव हो पाएगा या ज़िंदगी में मैं ये कुछ कर पाऊंगी, ऐसा मुझे कभी लगा भी नहीं था। ऐसी सारी चीज़ों का अनुभव उन्होंने मुझे दिया है। तो ये जो दो मंत्र है, इसका अनुष्ठान हमें कैसे करना है? तो अगर आप पहली बार ही अनुष्ठान कर रहे हैं तो 11 दिन का अनुष्ठान कीजिए। पहले दिन हमें गणेश जी और स्वामी जी को अच्छे से उनकी पूजा करनी है। अगर आपके पास स्वामी जी की प्रतिमा नहीं है या मूर्ति नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके मंदिर में गणेश जी की मूर्ति तो होगी या गणेश जी की प्रतिमा होगी या जो भी आपकी कुल देवता होंगी उनके फोटो होंगे, तो उनकी अच्छे से पूजा कीजिए। जब अनुष्ठान शुरू करेंगे तो सबसे पहले हमें गणपति जी की साधना करनी है, यानी गणपति जी का कोई भी मंत्र हमें पहले बोलना है, 11 बार, 21 बार या फिर एक माला भी कर सकते हैं। तो आप ओम गंग गणपतये नमः ये मंत्र भी कर सकते हैं, पहले 11 बार ये मंत्र कीजिए। उसके बाद हमें shri swami samarth इनकी 11 माला करने हैं और om swami samarth इसकी भी हम 11 माले करने हैं। एक माला करने के लिए हमें कम से कम 3 से 4 मिनट लगते हैं। तो पूरा अनुष्ठान करने के लिए, यानी shri swami samarth की 11 माला और om swami samarth की 11 माला, ये करने के लिए आपको पौना या 1 घंटा लगेगा। तो ये साधना आप जब शुरू करेंगे तो पहले दिन हमें गणपति जी को और स्वामी जी को नारियल के टुकड़े और गुड़ इसका भोग लगाना है। इसमें एक नियम ऐसा है कि अगर पहले दिन आपने सुबह 7 बजे अनुष्ठान शुरू किया है या फिर कोई भी समय आप ये अनुष्ठान करते हैं या शाम के समय आपने शुरू किया है, तो 11 दिन हमें वही समय को संभाल के रोज मंत्र साधना करनी है। मंत्र साधना शुरू करने से पहले, यानी ये अनुष्ठान शुरू करने से पहले हमें सबसे ज़रूरी चीज़ है संकल्प करना। कुछ लोगों को पता नहीं होता है कि अनुष्ठान जब हम शुरू करते हैं उससे पहले हमें संकल्प करना पड़ता है। तो संकल्प में क्या करना है, आप अपने हाथ में पानी लीजिए और आपकी जो भी कोई इच्छा है, कुछ लोगों को नौकरी की इच्छा रखते हैं, कुछ लोगों की शादी नहीं हो रही है, कुछ लोगों को अपने घर में कुछ प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आपकी मनोकामनाएं हैं वो सारी आप अपने हाथ में पानी लीजिए और स्वामी जी को बताइए कि ये ये चीज़ें मैं अपने ज़िंदगी में हासिल करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो ये अनुष्ठान मैं इसीलिए करना चाहती हूँ कि आपका आशीर्वाद रहे। ऐसे बोल के वो पानी आपको छोड़ देना है, तो संकल्प हमारा पूर्ण हो जाता है। उसके बाद आपको अच्छे से पूजा करनी है।
भोग लगाना है और मंत्र साधना शुरू करनी है। मंत्र जब आप बोलेंगे, उच्चारण करेंगे तो आराम से शांति से कीजिएगा, यानी shri swami samarth, shri swami samarth, या फिर Om swami samarth, Om swami samarth. ऐसे अच्छे से शांति से आप ये मंत्र का उच्चारण कीजिए ताकि आपको उसके वाइब्रेशंस ज़्यादा मिलेंगे। तो ऐसे ये 11 दिन का अनुष्ठान, आज रोज भोग में दूध शक्कर दिखा सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स दिखा सकते हैं, आपको जो भी चाह है आपकी swami जी को भोग लगाने की वो आप दिखा सकते हैं। और जब हमारा ये अनुष्ठान पूर्ण हो जाएगा, यानी 11 दिन का अनुष्ठान पूर्ण हो जाएगा, तो 11वें दिन हमें swami जी को अच्छे से भोग लगाना है। आप अपने घर में जो भी बनाते होंगे, चावल, सब्जी, कोई एक मिठाई बनाइए और फिर उसका भोग swami जी को दिखाइए और उन्हें कहिए कि मेरा ये अनुष्ठान अच्छे से पूर्ण हो गया है। अनुष्ठान जब खत्म होगा, अगर आपको संभव है तो 12वें दिन आपको उसका हवन करना है। हवन में आप, अगर आपके पास छोटा सा हवन कुंड है तो उसमें अच्छे से अग्नि प्रज्वलित कीजिए। और हमने आज तक यानी 11 दिन जितने भी मालाएं की हैं उनका 10वां भाग, यानी अगर आपने 1008 बार मंत्र साधना की है तो 108 बार हमें आहुति देनी है मंत्र की, यानी shri swami samarth स्वाहा, Om swami samarth स्वाहा। तो ऐसे आपको आहुति देनी है। आहुति देते समय आपको चावल, उसमें थोड़ा सा घी डालिए, शुद्ध घी, और अगर गुलाब की पंखुड़ियाँ आपको मिलती हैं तो ये तीनों चीज़ मिश्रित कीजिए और फिर आहुति दीजिए। ऐसे आपका हवन पूर्ण होने वाला है। हवन पूर्ण होने के बाद अगर आपके आसपास कहीं गौ माता आपको दिखती है तो उसे भी भोग लगाइए। जो भी आपने घर में कुछ बनाया है वो उसे खाने के लिए दीजिए। गौ माता अगर आपको नहीं मिलती है तो फिर आप अन्नदान भी कर सकते हैं। जो भी लोग गरीब हैं, आपके आसपास कहीं गरीब लोग आपको दिख रहे हैं या फिर छोटे बच्चे होते हैं, तो छोटे बच्चों को भी आप अच्छे से खाना खिला सकते हैं। या फिर मंदिर के आसपास अगर आपको कोई ऐसा दिखता है कि इसे अन्नदान की ज़रूरत है तो उसे भी आप अन्न दे सकते हैं। तो ऐसे अनुष्ठान करने के बाद हवन करना है, हवन के बाद हमें अन्नदान करना है। ये तीनों चीज़ जब पूर्ण हो जाएगी उस दिन आप समझिए कि हमारा अनुष्ठान पूर्ण हो चुका है। तो ऐसा ये प्रभावी अनुष्ठान आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। उसके लिए आपको कोई दिन देखने की ज़रूरत नहीं है कि मंगलवार चाहिए या गुरुवार चाहिए या मैं रविवार। आपको जिस दिन ऐसा लगे कि आज से मैं ये अनुष्ठान शुरू कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, उस दिन से लेके 11 दिन तक आप ये अनुष्ठान शुरू कीजिए। अनुष्ठान शुरू करते समय यानी मंत्र साधना शुरू करते समय उससे पहले आपको स्नान करना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी लोग मुझे पूछते हैं कि अनुष्ठान से पहले हमें नहाना चाहिए क्या, या सिर्फ हाथ पैर धो के मैं बैठ सकता हूँ? तो नहीं, काफ़ी जगह हम लोग घूमते हैं, काम के सिलसिले में हम बाहर भी जाते हैं, तो अच्छे से घर पे आइए, स्नान कीजिए और फिर मंत्र साधना शुरू कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको वो मंत्र के वाइब्रेशंस आपको अच्छे से मिल सके। तो आप सभी को पता चल गया है कि swami जी का ये बहुत ही दिखने में साधारण लेकिन बहुत ही प्रभावी मंत्र का अनुष्ठान 11 दिन का कैसे करना है। अगर कुछ इसमें आपको शंकाएं हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। अगले एपिसोड में हम एक ऐसे ही मंत्र के बारे में, उसकी साधना कैसे करनी है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तब तक के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। संकल्प कैसे करना है इसके लिए मैं और एक वीडियो बनाने वाली हूँ, वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। तब तक धन्यवाद।